दोस्तों आज के online practice test में हम देखने वाले सविधान के 42 ऐसे math person जो की exam में बहुत बार पूछे जाते हैं तो प्लीज आप इस test को पूरा end तक लगाएगा और 42 में से आप कितने सही गर पाते हैं वो मुझे comment box में जरूर बतेगा अगर आप चाते हैं इसी तरीके से online practice test की वीडियो साथी साथ reasoning और math की वीडियो भी आपको daily मिलती रहें तो नीचे radical के बटन को दबा करके bell icon को on कर लीजेगा आपके पास daily notification पहुचने start हो जाएंगे अगर आपको test पसंद आता है तो please आप इसको like जरूर करियेगा और अपने सभी दोस्तों और अपने सभी group में भी जरूर share किया करें ताकि दूसरे बच्चों की भी help हो सके तो चलिए start करते हैं आज के test को और इससे पहले भी मैंने top 50 सभीधान के questions का एक test लिया था जिसका link मैं नीचे description box में दे दूँगा आप उसको भी जरूर देख लेना आपको और एक question में 5-6 second दिये जाएंगे उस 5-6 second में आप नीचे उस question का answer नीचे comment box में बता सकते हैं तो बिल्कुल सही है अगर आप यहाँ पर option C लगा रहे हैं तो right answer C हो जाएगा question number 2 वर्तमान में सविधान में मूल करते वियों की कुल संक्या है तो बिल्कुल सही है दूसरे का right answer option D हो जाएगा question number 3 भारत में कार्यपालिका का अध्यक्स कोन होता है तीसरे का right answer यहाँ पर option A हो जाएगा आप सभी को पता होगा question number 4 भारतिय संक्या की सक्ति किसमे नहीं थे हैं दोस्तो A, B, C, D जो भी option होता है right answer उसको comment box में जरूर बता दिया करें ठीक है इससे और अच्छे से आपका test भी होता है और इससे आपको याद भी long term तक रहेगा कि आपने गलत बताया था है सही बताया था जैसा भी question number 4 का right answer option A हो जाएगा question number 5 राष्टपति के निर्वाचन मंडल में सामिल है तो बिल्कुल सही यहाँ पर पांच भी का देखे right answer option C हो जाएगा I hope कि आपने इसका right answer comment box में बता दिया होगा question number 6 राष्टपति पद के चुनाव संबंदित विवाद किसे निदेशित किया जाता है तो छटे का right answer यहाँ पर option D हो जाएगा question number 7 राष्टपति पद के निर्वाचन हेतू कौन सी पदिती अपनाई जाती है तो साथवे का right answer आपका बिल्कुल सही अगर आप option D लगा रहे है question number 8 भारतिय सेवाओं का सरुच सेनापति होता है तो सभी को पता है आपका option A right answer हो जाएगा question number 8 का question number 9 भारत के पर्थम राष्टपति थे तो नोवे का right answer बिल्कुल सही अगर आप option B लगा रहे है question number 10 निर्विरोध चुने जाने वाले एक मात्र राष्टपति थे तो दस्वे का बिल्कुल सही यह दोस्तो right answer option C हो जाएगा question number 11 पे चलते हैं ग्यारवा है राष्टपति पर माहा अभियोग का आरोप सांसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है तो बिल्कुल सही है राज्य सब और लोग सब दोनों द्वारा आने कि सांसद के किसी भी सदन द्वारा तो option C right answer हो जाएगा question number 12 कोई व्यक्ति राष्पति पर के लिए अधिक्तम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है तो बिल्कुल सही है कोई सीवा नही है कितनी बार भी निर्वाचित हो सकता है option D right answer हो जाएगा question number 13 राष्पति पर एवं गोपनियता किसा पर कोन दिलवाता है 13 का right answer बिल्कुल सही है अगर आप option B लगा रहे है अगर test पसंद आ रहा है तो please अपना comment नीचे comment box में बताईए ठीक है अगर आपको change कराना चाहते है वो भी comment box में बता सकते है या फिर आप test को like करके भी बता सकते हैं कि आपको कैसा लग रहा है question number 14 उप रास्थपती के निर्वाचन मंडल में सामिल होते हैं तो बिल्कुल सही है 14 का right answer option D हो जाएगा question number 15 भारत के उप रास्थपती को पद से कोन हटा सकता है तो 15 का right answer option C हो जाएगा question number 16 राजय सबा की पैठोकों का सबापतित कोन करता है तो 16 का right answer option B हो जाएगा question number 17 किस एक मात्र उप रास्थपती की मिरत्थव पद पर आसीन रहते हुई तो बिल्कुल सही है आपे 17 का right answer option A हो जाएगा दोस्तो A के question बहुत जादा important है तो एक भी question को miss मत करिएगा otherwise exam में कोई भी question पूछ जा सकते है इन में से question number 18 निमिन में से कोन सांसद का इस्थाई एवं उच सदन है तो 18 का right answer option B हो जाएगा question number 19 राजपती द्वारा राज्य सबा में कितने सदश्यों को मनोनित किया जाता है यहाँ पर राज्य सबा की बात की जा रही है तो ध्यान से दीजेगा answer तो बिल्कुल से है 19 का right answer option C हो जाएगा अगर लोग सबा की बात की जाती तो दो को ही करता है ठीक है दो एंगलो इंडियन जिन्सकों बोलते है यहाँ पर question number 20 राज्य सबा में किस राज्य के परतिनिद्यों की संख्या सरवदिक है तो 20 वे का right answer option D हो जाएगा ठीक है दोस्तों उत्तर परदेश 21 लोग सबा के लिए परत्थम आम चुनाव कब हुआ था बहुत अच्छा गोश्चन है और बहुत बार पूछा भी जा चुका है तो 21 का right answer देखे option B रहेगा 1952 ठीक है चलिए next question पर चलते हैं Question number 22 लोग सबा का चुनाव लड़ने के इच्छुक व्यक्ति की निनुतम आयू होनी चाहिए तो 22 का right answer option C हो जाएगा Question number 23 कौन सा राज्य सबसे अधिक परतिनिदी लोग सबा में भेजता है तो बिलकुर से यहाँ पर 23 का right answer option A हो जाएगा यानि कि इसका भी right answer उत्तर पर देशी रहेगा 24 लोग सबा एहम राज्य सबा के दो अधिवेशनों के बीच अधिक्तम कितने समय का अंतर होना चाहिए तो बिलकुर से है 24 का right answer आपने comment box में बता दिया होगा Right answer option B हो जाएगा Question number 25 कोई विदेख धन विदेख है इसका निर्णे कोन करता है दोस्तों बहुत अच्छा question ने भी बहुत बार पूछा जा चुक है Option D हाँ पर right answer हो जाएगा Question number 26 सांसत के संयुक्त अधिवेशन को कोन बुलाता है यानि कि joint जो सैसन होता है राज्य सब और लोक सब आगा कोन बुलाता है उसको तो बिल्कुल सही है दोस्तों राश्ट पती ही बुला सकता है Option A हाँ पर right answer हो जाएगा Question number 27 परदान मंत्री की न्युक्ति कोन करता है तो 27 पर जो right answer है वो option B हो जाएगा बिल्कुल सही है Question number 28 सवतंत्र भारत के परथम परदान मंत्री थे बिल्कुल सही है 28 का right answer option C हो जाएगा Question number 29 परदान मंत्री या कोई मंत्री जो सांसद के किसी सदन का सदेश्चन नहीं है उसे मंत्री पद पर बने रहने के लिए कितने दिनों के अंदर सांसद का सदेश्चय बनना आवश्चक है तो बिल्कुल सही है 29 का right answer option B हो जाएगा ठीक है बई Question number 30 है मंत्री परिशत सामूहिक रूप से किसके परती उत्तरदाई होता है तो 30 का right answer option C हो जाएगा Question number 31 यदि किसी मंत्री के विरूद अविश्वास मत पारित हो जाए तो तो क्या होगा तो यहाँ पर 31 का right answer option बिल्कुल सही है आपका right answer option C हो जाएगा Question number 32 वित्य विधेयक सबसे पहले सांसत के किस सदन में पेस किया जाता है तो दोस्तों बिल्कुल सही है देखे 32 का right answer रहेगा सभी को पता होगा आपको यह right answer हो जाएगा ठीक है? Question number 33 Question number 33 निमलिकित में से किसे लोकसवा की कारवाईयों में भाग लेने का अधिकार होता है परन्तु मत देने का अधिकार नहीं है बहुत अच्छा कोशन है तो यहाँ पर 33 का right answer option A हो जाएगा ठीक है भई? चलिए next question number 34 34 है सरकार के विरूद एविस्वास प्रस्ताव सांसद के किस सदन में लाया जाता है तो 34 का जो right answer रहेगा बिल्कुल सही है option C हो जाएगा question number 35 लोगसबा का विगंटन कोन कर सकता है? तो लोगसबा का विगंटन कोन कर सकता है आपका? बिल्कुल सही है 35 का right answer A हो जाएगा question number 36 लोगसबा का नेता कोन होता है? तो बिल्कुल सही है 36 का right answer option B हो जाएगा question number 37 भारत के नियंतरक एवं महालेखा परिक्सक की न्युक्ति कोन करता है? तो 37 का right answer option C हो जाएगा question number 38 राज्ये की कार्या पालिका का मुख्या कोन होता है? कार्या पालिका का पर्मुक्ति कोन होता है? तो 38 का right answer option A हो जाएगा देखे जैसे आपका central में मतलब देश में राश्टपती होता है वैसी state में राज्ये पाल होता है यानि की बिल्कुल जो power similar होती है वैसी power जैसी आपको राश्टपती का होती है वैसी राज्ये पाल को होती है state में यह बहुत similar होते हैं कभी मैं आपको इनको deeply में पढ़ाऊंगा दोनों को relate करके तो सब कुछ याद भी हो जाएगा question number 39 राज्यों में राज्ये पाल की न्युक्ति कोन करता है? तो 39 का right answer option B हो जाएगा question number 40 राज्ये पाल पद पर बना रहता है तो बिल्कुल से है 40 का right answer option C हो जाएगा ठीक है? question number 41 है राज्ये पाल विदान सबा में आंगल भारतिय समुदाए के कितने सदुश्यों को न्युक्ति कर सकता है? तो बिल्कुल से 41 का right answer option D हो जाएगा question number 42 राज्ये इस तरपर मंत्री परिसद के मंत्रियों की न्युक्ति कोन करता है? तो दोस्तो 42 का right answer option C हो जाएगा दोस्तो सबसे पहले तो आपका score क्या रहा है? वो comment box में बताइए इन सभी के answer मैंने नीचे आप एक दे दिये हैं इसकी PDF मैं टेलिग्राम पे अभी upload कर दूँगा वहाँ से जाके आप इसकी PDF डाउनलोड कर लेना पहाँ सेुटाइख